इस लकी ने मेरे साथ जो किया है, मैं आपको बता भी नहीं सकती सर। नहीं प्रिंसिपल सर, डिम्पल जूट बोल रही है। जहां डिम्पल एक बड़े घर की बिगडी लड़की थी, वहीं लकी एक अनात, लेकिन लकी पढ़ाई और खेल कूद में सबसे आगे था। और इसलिए कॉलेज के अमीर लड़के लड़कियां उससे नफरत करते थे। लेकिन जो लकी से सबसे ज़्यादा चिरता था, वो था डिम्पल का बॉइफ्रेंड और कॉलेज का सबसे अमीर लड़का, राहुल और फिर एक दिल, अरे सुना तुमने, इस बार कॉलेज के क्रिकेट टीम का कैप्टन राहुल नहीं, लकी होगा। जब राहुल को हटा के लकी को कॉलेज के क्रिकेट टीम का कैप्टन बना दिया गया, तो राहुल गुस्से से पागल हो गया, और तब डिम्पल राहुल से बोली, ओ बेबी, मेरे पास इस लकी का इलाज है, इसका वो हाल करूँगी कि क्रिकेट टीम तो क्या, कॉलेज में उस वक्त मिलने बुलाया जब लाइब्रेरी बिलकुल खाली थी। और जैसे ही लकी लाइब्रेरी पहुचा, डिम्पल ने अपने कपड़े खुद ही फाड़ लिये। और चलाते हुए लाइब्रेरी से बाहर भाग निकली। डिम्पल ने लकी पे उसकी इज़त के साथ खिलवार करने का इलजाम लगाया। डिम्पल के पापा बड़े आदमी थे। इसलिए लकी के सफाई देने के बाद भी सबने डिम्पल की बात पे ही यकीन किया। और प्रिंसिपल बोले। डिम्पल बेटा, फिकर मत करो, अभी इसको पोलिस के हवाले करता हूँ। लेकिन तब ही प्रिंसिपल के कमरे का दर्वाजा खुला और अंदर दाखिल हुआ राहुल। और फिर उसने जो कहा, वो सुन डिम्पल के होश उडगए। ये डिम्पल जूट बोल रही है, ये हम दोनों की साजिश थी लक्की को फसाने की, लक्की निर्दोश है। राहुल की बात सुन, डिम्पल बोल पड़ी। ये क्या कह रहे हो राहुल। डिम्पल की बात बीच में काटते हुए राहुल ने कुछ ऐसा बोला, जिससे सुन डिम्पल और प्रिंसिपल दोनों सन रह गए। अरे चुपकर पागल लड़की, तु जानती नहीं कौन है ये लक्की। क्या राहुल सही कह रहा था? कैसे राहुल को ये सब पता चला? क्या डिम्पल अपना इल्जाम वापस लेगी? और आखिर क्या था लक्की का सच? जानने के लिए आज ही डाउनलोड करें, पॉकेर एफेम और सुने! इंस्टा मिल्योनेर